तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं CSS animation. आज हम अपना पहला एनिमेशन चला के देखेंगे, इस कार को यहाँ से लेके यहाँ तक मूव करवाएंगे और ये काम कैसे करती है वो सब देखेंगे। ये अभी जो आप डिज़ाइन देख रहे हो इसका मैंने कोड ऑलरेडी यहाँ पे लिख दिया है, तो इसके बारे में बात नहीं करेंगे हम कि कोड कैसे लिखा है क्या है ये। हमें keyframes के बारे में बात करनी है, एनिमेशन कैसे चलता है उसके बारे में, ठीक है। तो देखो keyframes क्या होते हैं, जो भी आपको एनिमेशन चलाना है उसका जो जितना भी कोड आप लिखोगे वो keyframes के अंदर आपको लिखना होगा। एग्जाम्पल के लिए आपने अगर यहाँ पे लिखा keyframes, ठीक है, और इन इस ब्लॉक के अंदर ही आपको वो सारा का सारा कोड लिखना है। अब एक की इस की फ्रेम का एक आपको नाम देना है, जैसे कि हम अभी नाम ले लेते हैं यहाँ पे कार मूव, ठीक है। इसके अंदर हम कार को मूव कराएंगे कहाँ से, जिस पोजीशन पे भी ये है यहाँ से लेके यहाँ तक। इतना आज हम करके देखेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ लिखता हूँ ज़ीरो परसेंट कि इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो क्या है, ज़ीरो लेके चलते हैं, ठीक है, और इधर लिखते हैं हंड्रेड परसेंट। अब ज़ीरो परसेंट अभी कहाँ पे है कार, देखो टॉप से सिक्सटीन और लेफ्ट से फोर्टी पिक्सल, ठीक है। तो अभी इसको क्या करते हैं हम यहाँ पे लिखते हैं लेफ्ट से फोर्टी पिक्सल है, राइट। अब इसको लेके कहाँ तक जाना है वो देखते हैं। मैं इसको यहाँ लिख देता हूँ लेफ्ट से इसको कर दो हंड्रेड पिक्सल, ठीक है। अभी देखो कोई एनिमेशन ये नहीं चला है, तो एनिमेशन चलेगा कैसे, सबसे इंपॉर्टेंट बात। आपने एनिमेशन बना तो दिया, अब इसको आपको कॉल कैसे करना है, चलाएंगे कैसे। तो हम क्या करेंगे, जिस एलिमेंट पे, जिस ऑब्जेक्ट पे आपने ये लगाया है, जिस जिसको आपको मूव करना है, उस पे हम इस एनिमेशन को लिखेंगे। क्या करेंगे, एनिमेशन नेम और जो हमने बनाया है कार मूव, वो एनिमेशन आपने लगा दिया, ठीक है। देखो अभी एनिमेशन चलना स्टार्ट नहीं हुआ, क्योंकि इसके लिए भी आपको एक प्रॉपर्टी और देनी होगी, उसका नाम है duration, animation duration. तो जब वो आप दूसरी प्रॉपर्टी पे लगा दोगे एनिमेशन मूव करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। अब एनिमेशन duration क्या है, वो कितने टाइम में काम करती है, राइट, तो वो देखते हैं। देखो एनिमेशन duration मैंने बोला कि दो सेकंड, दो सेकंड सेव करा। अब देखो आपकी कार मूव करने स्टार्ट हो गई, देखा आपने, जैसे ही मैंने सेव करा तो क्या आपकी कार कैसे आगे की तरफ चली गई, लेकिन अभी अपनी पोजीशन पे वापस आ रही है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो अभी हमने क्या सीखा, हमने कार को एक जगह से दूसरी जगह तक मूव कराया। देखो दोबारा देखो, दो सेकंड में वो कार वहाँ तक मूव हुई, लेकिन हमें इस कार को कहाँ तक लेके जाना है, यहाँ तक। तो हम क्या करेंगे, अब चेक करना पड़ेगा, ठीक है। इसको हम करते हैं थ्री हंड्रेड पिक्सल, हम्म, ठीक है। तो हमने इतना कर लिया आज, ठीक है। देखो हमने क्या करा, कार को मूव करवाया कहाँ से, इसके ओरिजिनल स्टेट से इधर तक। दोबारा हम इसको सेव करेंगे, देखो कार अपनी जगह से मूव कर रही है। तो आज हमने सीख लिया की फ्रेम कैसे काम करते हैं, की फ्रेम को यूज़ कैसे करना है। सबसे पहले अपना कोड जो भी आपको एनिमेशन चलाना है वो keyframes के अंदर लिखना है, ठीक है। उसके बाद जो आपने की फ्रेम का नाम दिया है वो एनिमेशन नेम के अंदर देना है, और दूसरी प्रॉपर्टी एनिमेशन duration.
कि कितना टाइम उसको आगे बढ़ने में लगेगा, कितने टाइम में वो अपना जो हमने एनिमेशन दिया है वो चलेगा, ठीक है। तो अगर मैं इसको वन सेकेंड लिख देता हूँ तो ये थोड़ा फास्ट हो जाएगा। देखो अगर मैं इसे टेन सेकेंड कर देता हूँ तो ये धीरे धीरे, देख रहे हो आप कार कितने आराम से मूव हो रही है। तो आज हमने क्या सीखा कि keyframes के अंदर एनिमेशन कैसे लिखते हैं और उस एनिमेशन को कैसे यूज़ करते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।